उत्तरकाशी के राजके इंटर कॉलेज की एक चिक्षि का हंशी जोशी आजकल सोशल मीडिया पर चर्चाओ का विशय बनी हुई है आपको बता दे हंशी जोशी कुमावनी हिंदी और गड़वाली भासरा में मतदाताओं को जागरुप करने का काम कर रही है तो वहीं हंशी जोशी ने बताया कि हमारे क्षेत्रों में अधिकान्स लोग चुनाओं में मतदान नहीं करते हैं जिसके कारण कई बार मतप्रतिशत कम रहता है इसी के लिए इस बार उन्होंने मतदाताओं को जागरुप करने के लिए सोशल मीडिया पर स्वरचित कविताओं को गाकर पहल की है उत्तरकाशी से दीपक नौट क्याल की रिपोर्ट अब चुतु मरी हाथ बात आवे जाओ तैयार चौद फरवरी को दिन उनिवालो छो वी दिन तुम सबुले ठाड है जाणो छो दिया भलमनखी को साथ आवे जाओ तैयार अब चुतु मरी हाथ बात आवे जाओ तैयार आमा बुबु हिटनी सकनाली जाणे ते उलो हात खुटा में पीड छुता डोली माली जूलो हात खुटा में पीड छुतो पाल की माली जूलो एगो लोक तंत्र को त्यार आवे जाओ तैयार अब चुतु मरी हाथ बात आवे जाओ तैयार गौंद्वार विकास जो कर लो वी किंदिया बोटा जो तु मरी बात सुणो लो वी किंदिया बोटा एगो लोक तंत्र को त्यार आवे जाओ तैयार रन्यवार मेरे उत्राखंडी भाई बहनों को मेरा नमस्कार साथियों मैं हंसी जोशी आज एक स्वरचित कविता के माध्यं से आप सभी को आपकी वोट का महत्व बताने का प्रयास कर रही हूँ आप प्रपया मेरे इस कविता को ध्यान से सुने काम छोड़ कर सारे लोक तंत्र में प्यारे भाग बदलने को भारत का तिमिर हटाने को भारत का सभी करे मतदान सभी करे मतदान आओ करे मतदान आओ करे मतदान आओ करे मतदान आप सभी का वोट कीमती कीमत इसकी पहचानों एक वोट सरकार बना दे इस अधिकार को तुम जानो राश्ट्र हित में जो कर्म करेगा उसको दे सम्मान वही करे मतदान राश्ट्र हित में जो कर्म करेगा उसको दे सम्मान आओ करे मतदान आओ करे मतदान गाओ गाओ की दीदी बेहनों वक्त बदलने वाला है सोच समझ कर वोट किया तो भाग सवरने वाला है सोच समझ कर वोट किया तो भाग सवरनी वाला है जाती धर्म से उपर उठकर सोच समझ कर जाग रुक रहकर तभी करे मतदान मेरे उत्रा खंडी भाई वहनों को मेरा नमस्कार साथियो मैं हंसी जोशी जिला उत्तरकाशी के ब्लॉग डुंडा में राजकी इंटर कॉलेज जोणगा में अध्यापिका के पदपर कारे रथ हूँ और भारत वर्ष के राष्ट्र व्यापी कारिक्रम राष्ट्री सेवा योजना से जुड़ी हुई हूँ साथियो आज मैं आप सभी से एक अपील करना चाहती हूँ कि आगामी 14 जन्वरी को आने वाले विधान सभा चुनाओं में आप सभी अपने मत का प्रियोग अवश्य करें क्योंकि हम सब भारत वाशी हैं और भारत वर्ष एक लोगतांत्रिक देश है और लोगतंत्र का अर्थ होता है जन्ता का शाशन जन्ता के द्वारा और जन्ता के लिए इस लोगतंत्र को मजबूत बनाने में यदि कोई महत्व पूर्ण भूमिका निभा सकता है तो वह आप और हम है वह कैसे हम एक सुयोगी चरित्र को वोट करके जब आगे बढ़ाते हैं तो वह चरित्र आगे बढ़कर हमारे देश के भावी भविश्य की नीव रखता है व पुनहा आपसे अपील कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करते हुए मत दान करने अवश्य जाएं और देश के भविश्य के निर्माण में अपनी भूमिका सुनिश्चित करें जै भारत जै हिंद